बात यह है कि ये हमारी उम्मीद की भी इनकी इंतहा की भी हद है कि जिन जो राजनीतिक दल आरटीआई के तहत कितना चंदा आया, कैसे आया, ये जनता को बताने से कतराते हैं, उन्हीं से हम उम्मीद करते हैं कि वो काला धन वापस ले आएंगे, चाहे सरकार हो चाहे विपक्ष हो। तो हम Prime Time में हम बात करेंगे, हमारे साथ मोहम्मद सलीम है, सीपीएम नेता विश्वजीत भट्टाचार्य साहब हैं, स्तंभकार डॉक्टर संबित पात्रा हैं, बीजेपी प्रवक्ता अरविंद विरमानी जी हैं, पूर्व चीफ आर्थिक सलाहकार, मुख्य आर्थिक सलाहकार, और पीएल पुनिया साहब हैं, राज्यसभा सांसद हैं कांग्रेस के। संबित जी, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि ये सब आपने वही कहा लगभग लगभग सरकार की तरफ से जो बहुत दिनों से कहा जा रहा था, तो क्या आपने इस बहस के ज़रिए 100 दिन, 200 दिन, कितना लाख करोड़ है, इससे अब छुट्टी पा ली आपने?
नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, आज जो स्थापित हुआ संसद में, जिस प्रकार से डिबेट हुआ, इससे स्थापित यही हुआ कि हम डिबेट्स और डिस्कशन से बिल्कुल नहीं भागेंगे।
हम्म। हम्म।
आप अगर लोकतांत्रिक तरीके से कुछ जानना चाहते हैं, सवाल पूछना चाहते हैं, तो हम उसका जवाब भी देंगे और सटीक जवाब देंगे।
हम्म। हाँ। ठीक। हम्म। हम्म।
देखिए, जहां तक ये सौ दिन, दो सौ दिन, तीन लाख, पंद्रह लाख, ये सब का विषय है, मैं पार्टी का मैनिफेस्टो लेके आया हूं।
हम्म।
आज वेंकैया जी ने भी पढ़ा था, तो मुझे लगता है कि बार बार ये पूछा जाता है तो एक बार ही पार्टी का मैनिफेस्टो पढ़ दिया जाए और ये आप मुझे अलाउ भी करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तीन चार लाइन ही है।
हम्म।
Black money के ऊपर पार्टी कहती है, by minimising the scope of corruption we will ensure minimisation of generation of black money.
hmm. Hmm.
BJP is committed to initiate the process of tracking down and bringing black money stashed in foreign banks and offshore account.
हम्म।
आगे जो अंग्रेजी में मैं हिंदी में अनुवाद कर देता हूं, तीन लाइन है। एक कि हम जो भी नया कानून बनाना है वो नया कानून एनेक्ट करेंगे ताकि पैसा वापस आ जाए, और जो पैसा हिंदुस्तान का है किसी भी कीमत पे उस पैसे को हम हिंदुस्तान वापस लाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आज भी हम उसी स्टैंड पे कायम है जिस स्टैंड पे।
देखिए, सीताराम येचुरी ने, आपने एक बयान तो दिया, सीताराम येचुरी ने इसको भी कोट किया है।
हाँ।
हाँ, ये 18 जनवरी 2014 की आपकी नेशनल काउंसिल में कही गई है। वो ये कह रहे हैं कि 2011 में आपके पार्टी प्रेसिडेंट जो राजनाथ सिंह हैं वो कह रहे हैं कि अगर नाम बताने में स्विस बैंक में किसके नाम हैं, अगर कोई भी इसमें कोताही बरती गई तो उनकी निष्ठा जो लोग सरकार में है उस पर संदेह होता है। तो इस तरह के बहुत सारे कोट सीताराम येचुरी ने आ, कुल मिला के किए हैं। मैं मुझे ये बताइए कि ये ठीक है, आपने जो जवाब दे दिया होगा वो विपक्ष के लोग कहेंगे, हम नहीं चाहते कि जो संसद में हुआ वही बात बार बार दोहराई जाए। कितना काला धन है ये कुछ बताया गया, कुछ रिवाइज हुआ है एस्टिमेट आप लोगों के हिसाब से? क्योंकि मैं अखबार में तो बहुत सारा चीज, अब वो रामदेव वाला एस्टिमेट, आपका एस्टिमेट और
देखिए कितना का,
आडवाणी जी का एस्टिमेट, आडवाणी जी का एस्टिमेट था ये।
सरकार का मिला के आडवाणी जी का, इसका कोई एवरेज अब नया निकला है?
देखिए इसमें देखिए मुझे लगता है बड़े मैच्योरिटी के साथ और खुलेपन के साथ मैं यहाँ विषय रखूं।
हाँ हाँ
आप देखिए, स्वाभाविक रूप से जब हम ऑपोजिशन में थे, आज कंटेंशन का विषय यही है कि उस समय तो हम कुछ रकम बता रहे थे, आज मन की बात में हम क्यों रकम नहीं बता रहे हैं, यही है ना सवाल।
हाँ। हाँ। हाँ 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 हाँ।
मैं इसका उत्तर देता हूं। देखिए, जब अपोजिशन में थे, हमने आज Venkaiah Naidu जी ने भी वो निकाला, नहीं कुछ ना कुछ ऐसा नहीं है, ये बड़ा सीरियसनेस का विषय है।
तो कुछ क्या कुछ बोल देते थे? नहीं, हाँ
देखिए, 25 लाख करोड़ रुपए Black money है। सीबीआई डायरेक्टर एपी सिंह ने खुद सदन के फ्लोर पे खड़े होकर, नहीं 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 मैं बता रहा हूं, मैं बहुत संजीदगी के साथ इस विषय को रख रहा हूं साहब।
हाँ। भाई आप पूरे देश में रह, यात्रा निकाले थे दो दो बार आपने। हाँ हाँ।
आप देखिए, सीबीआई के डायरेक्टर देश के, नहीं नहीं ये पुराना बात क्यों है?
नहीं, वो पुराने बात मत, अब कोई नया जेटली जी ने आप लोगों को बताया है कि भाई उतना नहीं है, पच्चीस लाख करोड़ नहीं है, पाँच लाख करोड़ है, ऐसा कुछ पता है?
नहीं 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 नहीं, इसको नहीं नहीं, देखिए आपको आपको एक देखिए एक सेकंड, सलीम सल, सल,
तो क्या ये है कि उनका स्रोत वही था सिर्फ
हाँ,
सलीम साहब,
एपी सिंह?
पुरानी बात पर नहीं जाते हैं, अगर नहीं है तो फिर छोड़ते हैं।
सलीम साहब आप स, नहीं, पुरानी बात नहीं, बा, नहीं नहीं
भारतीय जनता पार्टी की
हाँ
नहीं क्यों छोड़ दे आपने एक एक सेकंड
स्रोत,
हाँ,
एक सेकंड एक सेकंड एक
सूचना की स्रोत सिर्फ एपी सिंह।
एक सेकंड, एक सेकंड। अच्छा सलीम साहब छोड़ दीजिए, तो फिर इसमें समय चला जाता है।
सेकंड एक सेकंड, ए, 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 एपी सिंह साहब, कोई एपी सिंह साहब यूँ ही नहीं थे, वो सीबीआई के डायरेक्टर थे।
हाँ हाँ हाँ
और जब सदन के पटल पे खड़े होकर एक वक्तव्य को रख रहे हैं जिसमें उन्होंने एक रकम कोट किया है, वो सीबीआई, वो भी
हाँ,
सदन में,
इंटरपोल के विषय में जब बात कर रहे हैं तब रख
नहीं वो तो हो गया।
सदन में भी नहीं रखा गया।
रहे हैं, तो हमने उस रकम को, हमने उस रकम को उस समय मान के उसको एक आगे बढ़ाया।
मान लीजिए कि अब आप, हाँ हाँ हाँ, वो रकम कितना है?
मगर जब हम आज सरकार में हैं और प्रधान उन्होंने 500 उन्होंने 500 बिलियन डॉलर्स उन्होंने 500
वो जो तीन लाख रुपया आप लोग जो कह रहे थे कि हम प्रति व्यक्ति देंगे, तो चलिए एक लाख रुपया जनधन में आपने इंश्योरेंस के रूप में दे दिया, अब बचा दो लाख रुपया, तो दो लाख रुपया कैसे देंगे आप?
नहीं नहीं, देखिए रवीश जी, मुझे लगता है ये नहीं नहीं नहीं, देखिए अगर ऐसे, अगर एक कहते हैं ना प्यूराइल डिस्कशन, बचकाने का डिस्कशन होना है तो मैं भी बचकाने का उत्तर दूँगा।
आपकी मदद कर दी मैंने, तो एक लाख का तो हिसाब मैंने दे दिया आपको। नहीं, आप मुझे बताइए, नहीं बचकाने की बात नहीं कर, आप मुझे ये बताइए कि अब कोई ऐसा एस्टिमेट है आपके पास, है या नहीं है? उसको सिंपल सा जवाब है।
वो एस्टिमेट होने के प्रोसेस में है।
हाँ
जब प्रधानमंत्री ने कहा कि आप भरोसा रखिए, ये मेरा प्रायोरिटी है कि किसी भी कीमत पे काला धन वापस आएगा और हम इस पे त्वरित कार्यवाही कर रहे हैं, तो कार्यवाही में ही कितना रकम है यह भी पता लगाना काम है।
है, ठीक है, हाँ। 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 हाँ, ठीक है, राइट, ठीक है। सलीम साहब,
देखिए, एक तो क्वांटम,
कौन सा सवाल था, ठीक है, आपको जो कहना के लिए, जो इस बहस का, ये कांग्रेस बीजेपी, इन्होंने उनका अब जनता समझ गई है कि जो ये कह रहे थे पहले वो अब कांग्रेस कह रही है, जो कांग्रेस कह रही है वो अब ये कह रही है, ठीक है, थोड़ा बहुत अंतर है, कार्रवाई इनके समय ज्यादा होगी तो कांग्रेस वाले भी गिना देंगे, पर मैं ये जानना चाहता हूँ वो कौन से जवाब थे, सवाल थे जिसका जवाब नहीं मिला मैंने इन तमाम रूटीन के आश्वासनों के अलावा।
मैं खुद आज लोकसभा में भी बहस में हिस्सा लिया और ये पूछा भी और जवाब नहीं आया।
हाँ। हाँ। हम्म।
एक तो ये ये गिना रहा है कि हमने सौ दिन में ये नहीं कहे थे कि पैसा वापस लाएँगे और ये हमारे मैनिफेस्टो में नहीं है, लेकिन हमने मोदी जी के भाषण में चौदह लाख पंद्रह लाख रुपए, अब सबके खाते में कुछ नहीं आ जाएगा चौदह पंद्रह लाख, आप तीन लाख के वो चौदह पंद्रह लाख के, तो इसका मतलब है मैनिफेस्टो सच कहती है और जो भाषण है वो सच नहीं है, ये माना गया।
हाँ, ठीक है, हाँ। हाँ, कहा है उन्होंने, कई जगह कहा है, हाँ, और जो कहते हैं वो करते हैं, तो इसलिए अभी विश्वास रखते हैं, साढ़े चार साल है अभी। हाँ हाँ, ठीक है,
एक दूसरी बात यह है कि वो कहते हैं कि हमने कार्रवाई करेंगे, ये कहा था, पैसा वापस नहीं ले आएँगे।
हाँ, तो उसी कार्रवाई पे आप बताइए कि वो संतुष्ट हैं कि नहीं है।
एक नहीं, एक उन्होंने कहा कि एसआईटी कायम किए हम। एक आपको मालूम है शारदा जो स्कैम हो रहा है बंगाल में, तो ममता बनर्जी भी पिछले तेरह साल से यही कह रही थी कि हमने एसआईटी बना दिए, दोनों एसआईटी एक नहीं है, तो एसआईटी बना देना ही मतलब सत्य में पहुँच जाना नहीं है और रुपया वापस लाना भी नहीं है।
हाँ हाँ, ठीक है, राइट,
दूसरी बात है, एसआईटी सरकार ने नहीं बनाई, तेईस मई को नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है प्लीज, नहीं नहीं, तेईस मई को ऐसा नहीं मैं बात कर रहा हूँ, अल्टीमेटम दी थी सुप्रीम कोर्ट कि पंद्रह दिन के अंदर एसआईटी बनाओ, क्योंकि पुरानी सरकार वो एसआईटी नहीं बनाना चाह रही थी और वही वही पुरानी याचिका यही सरकार भी यही देने चाह रही थी।
वो ठीक है, ये भी एक पुरानी बात है, हम उस दो, हाँ। हम्म हाँ, नहीं बना रही थी,
आपने देखा था नाम देने के बारे में, आपने देखा खुद तर्क वही प्रणब मुखर्जी जो कहते, सरकार पार्टी इधर से उधर होती है, लेकिन सरकार की बात इधर से उधर नहीं होती, जो बात सरकार कह रहे थे।
हाँ, ठीक है, मुझे, ठीक है। मैं एक सौ दिन का चले एक रैशनल होते हैं एक हाँ। एक जिम्मेदार विपक्ष के नाते। ठीक है उन्होंने ऐसा कहा ऐसा कहा ये हाँ। कहा वो कहा अब उसका सोशल मीडिया में काफ़ी इंतज़ाम हो रहा है।
नहीं, मैं सब गिना रहा था हाँ।
मैं ये जानना चाहता हूँ कि अरुण जेटली ने एसआईटी के अलावा भी बहुत सारा चीज़ बताया कि हम स्विस गवर्नमेंट के साथ ये बात कर रहे हैं और जो संधियाँ हैं वो कर रहे हैं तो क्या वो काफ़ी नहीं है ये समझने के लिए?
हाँ हाँ बात चल रहा है।
क्यों काफ़ी नहीं है आपके हिसाब से ये समझने के लिए कि वो प्रयास कर रहे हैं?
बात सही है, यही यही कारण है कि हम विपक्ष,
अगर वो प्रयास कर रहे हैं तो क्या किसी सरकार को ये वक्त नहीं दिया जाना चाहिए?
यही कारण है कि हम आज विपक्ष अरुण जी के भाषण को पूरा नहीं सुने, राज्यसभा में सुने, लेकिन हमने वॉकआउट कर गए।
हाँ।
क्यों कर गए? कि वही रिपीटेटिव बात हो रही है। सवाल ये है कि आज डिस्कशन था लोकसभा में कि टू एक्सपेडाइट द प्रोसेस, पैसा वापस ले आने का जो तरीका है उसको एक्सपेडाइट करने का।
हम्म। ठीक है।
पिछले छह महीने में ये नहीं देखने को मिला कि सरकार इसे एक्सपेडाइट कर रही है।
वो जो स्विट्जरलैंड ऑफिसर को भेजा गया उसके साथ जो उन्होंने तीन चार चीज़ें गिनाई जी ट्वेंटी में प्रधानमंत्री ने कहा तो एक एजेंडा इंटरने अब ये बात साफ़ है कि ठीक है अंतर्राष्ट्रीय जो समझौते हैं वो अड़चन में हैं है ना?
ये कंटिन्यूएशन है जो 2011 से कांग्रेस और एनडीए ने जो कहे थे जी ट्वेंटी में। हाँ बिल्कुल, मैं ये बात आज मैं भी ये रखा, अड़चन को हम समझते हैं एक जिम्मेदार विपक्ष के नाते। तो क्या सरकार जब ये विपक्ष में थे मोदी जी, ये तो विजनरी लीडर हैं, तो ये अड़चने है, ये राजनाथ सिंह को, अरुण जेटली को और मोदी जी को मालूम नहीं था?
हम्म। ठीक हाँ ठीक है।
इसका इसका मतलब वो जानबूझ करके जनता को गुमराह किए, वरना उनको मालूम होना चाहिए कानून का प्रावधान किया। जो 20 साल की विजन बता रहे हैं वो 20 दिन बाद क्या होने वाला उसको नहीं मालूम था। इसका मतलब है आप ये भी एक भ्रष्टाचार है। आप अगर असत्य कहेंगे, सत्य के लिए कुछ नहीं छोड़ा जा सकता, यहां देखा सत्या के लिए कुछ नहीं छोड़ा जा सकता।
कुछ वैसे आप लोगों को भी प्रॉमिस का पकड़ना चाहिए अभी ठीक है अभी लोग पकड़ा गया है।
मैं मैं जरा इसका उत्तर दे दूं आप अगर कहें तो।
हाँ। हाँ संक्षेप में हाँ।
अच्छा देखिए, नहीं, सबसे पहले कि प्रधानमंत्री ने कुछ भाषण दिया और पंद्रह लाख बारह लाख, ये क्लैरिफाई करना बहुत अनिवार्य है क्योंकि बार बार ये विषय उठ रहा है।
ये वाला पॉइंट का हाँ। हम्म। हम्म इसका वीडियो है आप
आप
उठेगा ही,
कहेंगे तो दिखा देंगे।
नहीं, मैं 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 वीडियो भी सुना हूँ और पूरा बात तभी तो क्लैरिफाई कर रहा हूँ कि
हमने सीढ़ी निकालेंगे।
हम्म।
वीडियो मैंने सुना है। प्रधानमंत्री ने एक आकलन बनाया, जो मैंने अभी रकम रखा था उस पर एक आकलन बनाया कि इस पर बहुत सारी चिंताएं की गई है कि इत, एक सेकेंड, एक एक सेकेंड, इतना रकम है, अगर स्वाभाविक रूप से इतना रकम है तो क्या ये रकम हिंदुस्तान वापस नहीं आना चाहिए?
तो क्यों बनाया जब उन्होंने एक डायरेक्टर के बाद पे? हम्म।
और रवीश जी आप भी मानेंगे कि 2009 से जब यह विषय ही विषय नहीं था, इस विषय को हिंदुस्तान में लाने वाला कोई था तो भारतीय
अरे
नहीं विषय तो आप ले
जनता
नहीं नहीं नहीं,
आए
पार्टी था।
ऐसा नहीं है।
एक
भारतीय जनता पार्टी के जन्म से
पर नहीं।
देखिए सलीम साहब, मैंने आपको इंटरप्ट किया क्या एक सेकंड के लिए?
पहले से ही लोकसभा में ये बात उठ रही है। अरे 1974 में वांचू कमेटी बनी थी कालाधन के लिए, भारतीय जनता पार्टी बनने से पहले।
नहीं सलीम सलीम साहब, सलीम साहब, मैंने आपको इंटर, मैं किसी को भी इंटरप्ट कर रहा था।
तो ये मैं नहीं, नहीं, जो असत्य होने से
देखिए मुझे लगता है एक
हो गया हो गया हो गया
बोलना है,
सिविल डिबेट, नहीं
आप रहने दीजिए हो गया।
असत्य नहीं होना चाहिए ना
नहीं रवीश जी ये रहने दीजिए, क्यों
हमको उस आंकड़े पर नहीं
रिकॉर्ड में।
होता है?
जाना। अब आप लोग क्या कर रहे हैं मैं उस पर जाना कि वो अब विश्वसनीय है कि नहीं।
नहीं नहीं आप इनसे तो नहीं पूछ रहे थे कि क्या करना है, आप मुझसे पूरा विषय रखने दीजिए।
ठीक है आप बताइए बताइए आप उसका जवाब दीजिए जल्दी।
मैंने एक स्पष्ट रूप से कहा कि नरेंद्र मोदी जी ने जब अपने भाषण में एक पूरा खाका रखा, स्वाभाविक रूप से जो task force इत्यादि देश में विशिष्ट लोग हैं, उन्होंने जो रकम कहा उस रकम के ऊपर एक खाका रखा गया, जागृत लोगों को किया गया।
हाँ। हाँ। हाँ।
मगर एज अ प्रधानमंत्री जब कमान उनके हाथ में है, बागडोर उनके पास है, स्वाभाविक रूप से यह बहुत अनिवार्य है कि एक बहुत रेस्पॉन्सिव रकम के कोट करना पड़ेगा।
छह महीने में आप ये आकलन तो बता ही सकते थे कि इतना काला धन है, चार लाख करोड़ नहीं है तो दो लाख करोड़ है।
नहीं कैसे नहीं, जो 60 वर्षों में कैलकुलेट नहीं हो पाया वो जरूर होगा।
नहीं, साठ वर्षों में ही कैलकुलेट है, कला तरह तरह के फिगर हैं।
नहीं, ये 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 हिंदुस्तान का कैलकुलेशन ग्लोबल फाइनेंशियल इंटीग्रिटी का कैलकुलेशन है।
आपने, आप ये कह रहे हैं कि आपने गलती कर दी, वो एपी सिंह डायरेक्टर जो सीबीआई के हैं उनके बात पे भरोसा करके नहीं करना चाहिए था।
नहीं नहीं, बिल्कुल गलती नहीं की। ऑपोजिशन का काम होता है कि जिन विषयों पर कार्यवाही नहीं हो रही है, जिन विषयों पर पब्लिक मूड है, उसको जागृत करके पब्लिक में जागरण करना।
ठीक है, एक सेकेंड, एक सेकेंड, ठीक है। पुनिया साहब, मैं आ रहा हूं विश्वजीत में। पुनिया साहब एक बात बताइए कि अब आप भी देख लिए कि सरकार में थे तो क्या मजबूरियां थी, अब विपक्ष में रह के भी आप देख रहे हैं कि नई सरकार की क्या मजबूरियां हैं। जब आप ये समझते हैं तो फिर अपनी राजनीतिक प्रक्रिया में या प्रतिक्रिया में आप इस सरकार को मौका क्यों नहीं देते? आपकी या फिर जो जेटली साहब कर रहे हैं कम से कम उसी में आपको भरोसा होता कि हाँ ये ये किया जा रहा है, कुछ तो वो कर रहे हैं जो बता रहे हैं कि हाँ ये किया जा रहा है, तो अब तो आपको कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए ना कि दोनों आप दो अलग अलग समय में एक ही बात कह रहे थे, तो आप दोनों भाई भाई हैं इस मामले में।
देखिए, वो जो कर रहे हैं वो कोई साफ सामने नजर नहीं आता। और मैं आपको बता दूं, बार बार कहा जा रहा है कि नहीं हुआ नहीं हुआ, तो अभी 92 कंट्रीज के साथ, बानवे देशों के साथ संधि है, डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस ट्रीटी, और उसमें एनडीए की सरकार जब अटल बिहारी वाजपेयी जी थे प्रधानमंत्री, उनके दौरान कार्यकाल में 17 देशों के साथ संधि हुई, जिसमें स्विट्जरलैंड की भी उसमें संशोधन वाली संधि थी।
हम्म हम्म
तो ये सब इनको जानकारी थी कि इसकी क्या प्रक्रिया है, और जब बयान दे रहे थे चुनाव से जस्ट पहले, तो ये जिम्मेवारी इनके पास होनी चाहिए, क्योंकि ये सरकार में रह के इनको जानकारी है कि इसके बारे में क्या है।
हम्म हम्म
अब मैं ये बात करना चाहता हूं, आप बार बार कह रहे हैं कि साहब वो एपी सिंह साहब ने एक फिगर दे दी थी और इस वजह से उन्होंने कर दिया था।
रामदेव ने भी दिया था, हाँ।
मैं ये जानना मैं ये मैं ये जानना चाहता हूं कि आप उसके आधार पर, जो सूचना के आधार पर, जो एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन के आधार पर आप टैक्स वसूल करते हैं करके और या प्रोसिक्यूशन करते हैं, कौन सा स्टेप इन्होंने उठाया, किसी से संधि की कि इन इन पैसे को हम वापस हिंदुस्तान में लाएंगे?
हम्म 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 ठीक है।
ऐसा तो कोई कोई भी संधि इन्होंने नहीं की। ये बता दें, अगर स्टेप उठाया हो एक नए पैसे का, अगर उस पर कार्रवाई हुई हो कि बाहर बाहर जो पैसा हिंदुस्तान का है काला धन मान लिया जाए, तो उसको वापस लेके हिंदुस्तान में आएंगे ताकि वो गरीबों में बांट देंगे, पंद्रह पंद्रह लाख के हिसाब से नहीं तो दो दो लाख तीन तीन लाख के हिसाब से आ जाएगा।
हम्म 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 ठीक है, वो जवाब देना चाहते हैं। जी, अब आ रहा हूं।
तो वो कोई प्रोसेस इन्होंने नहीं शुरू किया।
ठीक है, अपना भी अकाउंट ठीक रखिएगा।
तो जो जो बात हो रही थी, जो बात हो रही थी कि काला धन वापस हिंदुस्तान में लेके आए थे, वो टोटली फर्जी है, उसमें कोई आधार नहीं है।
हाँ।
उसके आधार पर कोई कार्रवाई हिंदुस्तान की सरकार
देखिए
पुनिया
जो
पात्रा जी,
साहब,
1 23भाई
एनडीए की सरकार इसमें
एक भी एक भी कदम के बाद पूछ रहे हैं।
मैं मैं सब कदम गिनवाता हूँ
नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में
हाँ एक
ना।
उसमें
एक एक कदम गिना
ये
कोई कार्रवाई नहीं हुई
दीजिए।
पहले शांत तो
है।
हाँ शांत।
हो जाए तभी तो बताऊँगा। हाँ।
एक कदम गिना दीजिए, बाकी छोड़ दीजिएगा। एक कदम गिना दीजिए कि जिसमें काला धन इतना है और लाने के लिए तैयारी हो रही है।
देखिए पहली बात है ढाई वर्षों तक सरकार सुप्रीम कोर्ट की बात को नहीं मान रही थी रिव्यू पिटीशन तक डाल रही नहीं नहीं सुन नहीं हाँ।
हाँ वो तो ठीक है ना, उसलिए तो उनको चवालीस सीट आई और आप तो सौ दिन में करने वाले थे, इसलिए आपको
तो अब ये अपनी
नहीं
इतनी सीटें
बात
नहीं एक
आई।
नहीं बताएँगे, अपनी बात तो बता दीजिए।
सेकेंड एक सेकेंड ढाई वर्षों तक नहीं कर रहे थे रिव्यू पिटीशन कर रहे थे ढाई दिनों में हमने एसआईटी बनाया। दूसरा महत्वपूर्ण कदम जो सबसे महत्वपूर्ण मैं मानता हूं इतने वर्षों तक a reluctant country Switzerland time bound information देने से बिल्कुल इन, इन, इनकार कर रही थी।
hmm. वो देखिए, वो समझौते में जेटली साहब ये भी बता रहे हैं कि जब हम
जो
नहीं नहीं
एविडेंस देंगे तो वो कुछ बताएँगे, है ना?
ये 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 जो 600 एक
वो उसमें
नहीं,
सेकंड नहीं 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 आपको
ऑटोमेटिक वाला
इंफॉर्मेशन
इसको
उसमें बाद में होगा।
मैं
आपको समझना पड़ेगा। हम एविडेंस क्या
अपराध यहाँ का, एविडेंस
रवि जी
देखिए
यहाँ का।
हाँ।
मैं जब मेरी बोलने की बारी आती है सब बीच में आ जाते हैं तब सच्चाई को रोकने का प्रयास है।
नहीं नहीं, सच्चाई सच्चाई अगर है तो सिर्फ़ और सिर्फ़ आपके साथ है।
तो क्यों बोलने दीजिए मुझे फिर फिर तो बोलने दीजिए मुझे मुझे बिल्कुल मेरे साथ है सच्चाई इसीलिए मैं बिल्कुल बोलना चाहता हूँ।
हम्म।
आप देखिए आप देखिए जो 600 नाम आए हुए हैं चोरी के नाम है भले ही वो जो नाम आए हुए यही तो हमारे पास है।
अच्छा जल्दी। हाँ।
पहले स्विट्जरलैंड बोल सुनिए नहीं नहीं सुनिए सुनिए तो सही ये छः
तो आप लोग छह महीने में कोई नया नाम नहीं मिला आप लोगों को?
बात
एक सेकंड पुनिया साहब ये जो 600 नाम है पहले स्विट्जरलैंड बोल रही थी हम इस पे कोई एविडेंस नहीं देंगे क्योंकि तो चोरी के नाम है हम इस पे कुछ नहीं बोलेंगे। सरकार ने जो दखल उठाया है कदम लिया है ट्रीटी साइन किया उसके कारण स्विट्जरलैंड बोल रही है आप नाम दीजिए इस पर हम एविडेंस देंगे आपको जो हमारे
हम्म। छोड़िए, ठीक है। हाँ।
अच्छा, जो तीन केस सुप्रीम कोर्ट में आए और कानूनी कार्रवाई ली जा रही है,
देश में है ये कितना बड़ा अचीवमेंट है ये मानिए।
इसके अलावा भी तो कोई केस आपने किया होगा
अरे
नहीं तो छह
ना?
आज ये सवाल मैंने
महीने में साठ वर्ष का काम कर लेंगे
हाँ। कोई केस तो
अरे इसी का
तो तो फिर देश आगे कैसे बढ़ेगा?
किसी को तो पकड़ा होगा आपने, यही बता देते कि इसे 627 के अलावा भी आपने किसी को पकड़ा
नहीं नहीं संबित पात्रा जी मैं
नहीं
है।
संबित पात्रा जी मुझे एक मिनट
आपने ये कहा था
एक
627 के
दीजिएगा,
शुरुआत में,
सेकंड एक सेकंड,
अलावा
मुझे एक मिनट दीजिएगा,
क्या कुछ कर, एक सेकंड एक सेकंड, अब बात बहुत
627 के अलावा भी नाम आए
मुझे एक मिनट दीजिएगा,
भटक रही है।
इसी के लिए तो संधि साइन किए जा रहे हैं।
नहीं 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 नहीं, हाँ पुनिया साहब बोल लीजिए सर।
एक मिनट दीजिएगा। देखिए, अगर मान लिया एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन, पूरी इंफॉर्मेशन अवेलेबल भी हो जाए तो इनके प्राविधान के हिसाब से टैक्स वसूल करेंगे, प्रोसिक्यूशन करेंगे।
हाँ।
कौन सा ऐसा प्राविधान है जिसमें आपने किया है जिससे वो धन वापिस आएगा, पूरा धन वापिस आएगा? ऐसा कोई प्राविधान नहीं है।
हम्म
तो ये आप बात करें घुमा फिरा के, जो एसआईटी की बार बार बात जो आप लोग करते हैं उसके बारे में हम बता दें कि कि यूपीए यूपीए सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से कहा था कि नई सरकार बनने वाली है, नई सरकार बनने वाली है,
हम्म हम्म। विश्वजीत जी, विश्वजीत जी, देखिए अब ये स्पष्ट है कि जो लिस्ट है वहां पे बहुत सारे पैसे निकाल लिए गए होंगे, ये खुद वित्त जी खुद वित्त मंत्री कह रहे हैं, है ना?
जी हाँ जी हाँ
सीताराम येचुरी ने कहा है कि ये जो डबल टैक्सेशन एग्रीमेंट है जिसके सहारे लेके बहुत दलीलें दी गई, दरअसल वो एक फ्रॉड है।
जी हाँ
वो कैपिटल गेन टैक्स पे भी एक तरह से रियायत देता है और दोनों देशों में एक वो दूसरा उसका मकसद है इसमें घसीटा जा रहा है, जो अदालत में भी ये दलील नहीं टिकी।
जी हाँ।
मैं ये जानना चाहता हूं कि जो भी जवाब मिला उस जवाब से क्या आप संतुष्ट हैं कि हाँ ये तीन चार ऐसे स्टेप हैं जो सही दिशा में ये काम कर रहे हैं, भले वक्त लग जाए, आप छोड़ दीजिए सौ दिन वाला, अब उसका क्या हुआ, या उन्होंने कुछ ऐसे मुद्दे को टाल दिया, कालीन के भीतर छिपा दिया जिसपे वो बोल नहीं रहा, जिससे आपको उनकी ईमानदारी या निष्ठा पे शक है।
रवीश जी, ये टालने वाली ही बात है।
पैसा वापस आने के बारे में बताएँ।
हाँ विश्वजीत जी, हाँ
ये सारा मुद्दा जो संसद में चल रही है, इतना इसका लेवल मेरा हिसाब से इतना निम्न लेवल है क्योंकि बेसिक इशू जो है बेसिक इशू जो है पुनिया साहब ने अभी जो बताए वापस लाने का वापस लाने का कोई प्रावधान है ही नहीं।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
आप एक डॉलर आप ला नहीं सकते। काला धन वापस लाने का मतलब यह नहीं है कि इंडियन रूपी ले आए, स्विस बैंक में कोई रूपी नहीं रखता है।
हाँ। हम्म।
और काला धन वापस लाने का मतलब है US dollar, Swiss franc, pound sterling, euro.
हम्म। हम्म।
Ravish ji, इसमें इनकम टैक्स का पावर इज zero.
ठीक है।
Enforcement directorate, आप सुनिए सुनिए प्लीज, मैं ना बोलने दीजिए।
हाँ हाँ हाँ।
हमारे देश की जनता को यह जानना बहुत ही जरूरी है, एक डॉलर काला धन नहीं आएगा।
हाँ।
और ये पार्लियामेंट में डिबेट क्या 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 चल रहा है, ये डिबेट क्या चल रहा है? हिंदुस्तान का सबसे बड़ा डेमोक्रेसी में कांग्रेस बोलिए, बीजेपी बोलिए, सीपीएम बोलिए, कोई ये मुद्दा उठा नहीं सकता।
एसआईटी।
आप काला धन वापस नहीं ला सकते, आपको उसका लिए कानून का संशोधन करना पड़ेगा।
नहीं, उन्होंने कहा है इसलिए ये लोग पूछ रहे हैं कि ला देंगे।
बिल्कुल, ये जो मेरा मेरा ख्याल गुमराह किया जा रहा है,
इन्होंने कहा था कि हम ला देंगे। ये कह रहे हैं कि कानून में बदलाव हो, बैंकिंग सीक्रेसी का इरा अब चला गया है।
जनता को जनता को गुमराह किया जा रहा है। बैंकिंग सीक्रेसी हो, आपको चाहे सारा दु, दु, दुनिया के इंफॉर्मेशन में मिल जाए, लेकिन आप काला धन जब तक नहीं, हिंदुस्तान का जब कानून जब तक आप संशोधन नहीं करेंगे, हमारे prevention of money laundering act में आपको पता है क्या क्या वहां पर ऑफेंस है?
हम्म। हाँ।
Suppression of immoral traffic, prostitution, वो क्या मनी money laundering होता है?
हाँ। ठीक है। विरमानी जी जी।
फॉरेन एक्सचेंज money laundering नहीं है, टैक्स इवेशन money laundering नहीं है।
ठीक है। देश के कानून
और पार्टिसिपेटरी नोट से काला धन हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा आ रहा है।
जी।
आप जब एक बैंक में अकाउंट खोलना चाहते हैं, जो गरीब इंसान
लेफ्ट ने कहा है कि ऑन रिकॉर्ड
आप आपने
पांच रुपए का,
उनकी पार्टी मांग करती है।
भाषण नहीं सुना सीपीआईएम का।
जो
मैं
सीपीएम
जो पांच रुपए
मैं ये
ने कहा है
का
बात आप अगर सुनिए, आप सबको लेवल करते हैं इसलिए मैं बोल रहा हूं कि तमाम
कि पार्टिसिपेटरी नोट। विरमानी साहब, मैं आपसे
नहीं नहीं
पॉइंट्स आए
जानना चाहता हूं, एक
सारे।
जिसका जवाब नहीं आया, सरकार इसके बारे में जवाब नहीं दे रही है।
सेकेंड, आपने ये सारे राजनीतिक पक्ष सुन लिए, ठीक है, इसमें एक पक्ष गलत लगता है, एक पक्ष सही लगता है। मुझे आप ये बताइए कि जो हिंदुस्तान में अरुण कुमार ने हिंदू में लेख लिखा था कि 90% काला धन तो यहां है, ठीक है, ये जो सारे जवाब मिल रहे थे वित्त मंत्री की तरफ से या विपक्ष की तरफ से सुझाव दिए जा रहे थे, क्या आपको उन सुझावों या जवाबों में वो तत्व नजर आया कि जो हिंदुस्तान के भीतर 90% काला धन है उसको निकालने की भी कोई बात हो रही है, या उसको निकालने में बहुत सारी कानूनी अंतर्राष्ट्रीय संधियां अड़चन पैदा कर रही हैं?
देखिए, एक तो ये जो नंबर्स हैं कई बार ही देखे हैं, ये जो नंबर बनाता है उसका इंसेंटिव होता है कि जितना बड़ा नंबर बने उतना अच्छा है।
हम्म,
मुझे याद है उन्नीस सौ नाइनटीन नाइन्टी वन में एक एमनेस्टी स्कीम बनाई थी और उस एमनेस्टी में कई लोगों ने बड़े बड़े एस्टिमेट दिए थे।
जी। हाँ। हाँ।
अब मुझे एग्जैक्ट परसेंटेज याद नहीं है, पर उस जो एस्टिमेट्स थे उससे तकरीबन वन टेंथ भी नहीं आया था। पर एमनेस्टी में वो एक्चुअल डॉलर्स उनको रिमिट करे थे और एमनेस्टी के अंदर वो आए थे।
माइंड
तो एक तो ये बात है, ये जो नंबर्स हैं ये बहुत वेग हैं, ये बहुत मुश्किल हैं एस्टिमेट करने। दूसरा जो आपने क्वेश्चन पूछा डोमेस्टिक वर्सेस फॉरेन, क्लियरली ये सबको जो हम करप्शन को स्टडी कर रहे हैं कितनी देर से, तो एक चीज़ है कि ये टैक्स एवेजन से जो काला धन बनता है, ये टैक्स एवेजन से प्रोपोर्शन कम होता गया है, करप्शन का बढ़ता गया है।
जी। हम्म।
तो लार्ज मच लार्जर प्रोपोर्शन अब आज कंपेयर करें से 20 साल पहले, तो much larger proportion is now coming from corruption.
जी।
और तीसरी बात है कि ऑब्वियस, हाँ, करप्शन।
Corruption, अच्छा। हम्म। हम्म।
और सबसे कन्वीनियंट मेथड जो हमें सबको पता है, अगेन हम इन्वेस्टिगेट करते हैं, बात करते हैं, वो है लैंड में।
हम्म।
तो ज़्यादातर जो करप्शन होती है और सारी अक्रॉस द बोर्ड होती है। कई लोग समझते हैं कि खाली जो बड़े अमीर हैं वो कर रहे हैं करप्शन।
हाँ।
करप्शन छोटे से छोटे से लेके ऊपर तक हो रही है।
हम्म।
तो कन्वीनियंट यही होता है कि लैंड खरीद लो।
हम्म।
तो lot of the black money of course is in land.
हम्म।
तो उसके लिए लैंड लॉज, लैंड पॉलिसी, कई चीज़ें सुधारनी पड़ेगी अगर उसका कुछ करना है तो।
हम्म। तो विरमानी साहब, मेरा यही सवाल था आपसे कि इन सब संदर्भों में क्या आपको लगा कि सरकार इस पहलू में कुछ अपनी इच्छा जता रही है या पहल कर रही है? आज जवाब ना दिया हो, लेकिन पिछले छह महीने में कोई कदम उठाया हो, उन सब के को याद करते हुए आप बता सकते हैं।
देखिए, ये बहुत पॉलिटिक्स मैं सुन रहा हूँ <laughs> 25 मिनट से, तो ये पॉलिटिक्स की चीज़ों में तो मैं बिल्कुल नहीं आना चाहता।
हम्म।
आ, पर मैंने, मेरा पॉइंट जो है कि आ, ये इसकी बात करनी ज़्यादा आसान है, एक्चुअली जो उसको लाना पड़ता है तो बहुत मुश्किल है। मैं कह रहा हूँ एमनेस्टी में नहीं आया तो जाको उसको इन्वेस्टिगेट करना, उससे लाना, क्योंकि वो लोगों के नाम पे है, वहां पे लीगल प्रोसेस करने पड़ेंगे।
हम्म। वीआरएस स्कीम जब आई थी, वीडीएस वॉलेंट्री डिस्क्लोजर स्कीम। हम्म।
हाँ, वॉलंटरी डिस्क्लोजर में तो लोग ले आए और यहाँ रख दिया, अगर वहां पे लोगों के बैंक अकाउंट हैं, वो है, वो ऐसे ही थोड़ी
तब तो फिर इस मुद्दे को बंद कर देना चाहिए फिर तो, जब ये आएगा ही नहीं तो इसको बंद करना चाहिए फिर।
आएगा ही नहीं, ये गलती गलती मानना चाहिए।
गवर्नमेंट को हैंड ओवर कर देंगे।
हाँ।